नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Greatपाठशाला में। दोस्तों, आज हम एक टॉपिक पे बात करेंगे जो कि कई वर्षों से चर्चा में था और इस टॉपिक से बहुत सारे पर्दे उठे हैं, क्या रहस्य है इसका, तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे। देखिए, ये वर्ल्ड मैप है दोस्तों। वर्ल्ड मैप में हमारा इंडिया यहाँ पे है, ठीक है। इंडिया के बाद चाइना, एशिया हो जाता है, यूरोप हो जाता है, फिर ये अमेरिका, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट, और ये साउथ अमेरिका, दक्षिण अमेरिका। यहाँ पर है अटलांटिक महासागर। इसके बीच में एक यहाँ पर फ्लोरिडा और ये बरमूडा, उसके बाद में इस तरीके से ये एक triangle बनता है जिसका नाम है बरमूडा ट्रायंगल। बहुत चर्चा में है दोस्तों, और कहा जाता है कि इसमें जहाज जाते थे इस क्षेत्र में, कोई भी इस क्षेत्र से जहाज जाता था और ये निकल लेता था और इसको पता ही नहीं लग पाता था कि वो जहाज कहाँ गए। ठीक है, यदि मैं अगर इसको जूम करके देखूं तो ये कुछ इस तरीके का ये triangle बनता है। ठीक है, triangle ये तो बनाया है लेकिन ये काल्पनिक triangle है, ऐसा वास्तविक नाम में कोई triangle नहीं है। ठीक है, देखिए अगर मैं ज़्यादा जूम करूं तो इस तरीके से ये बरमूडा से लेकर ये फ्लोरिडा और ये पेट्रोराइकियो तक ये फैला हुआ है। ठीक है, लेकिन ये काफ़ी बड़ा है, लगभग पाँच लाख किलोमीटर तक ये लगभग है ये। और इसमें इसके अंदर कोई भी आने वाला इस क्षेत्र में जहाज जो होता है वो बिल्कुल पता ही नहीं लग पाता है कहाँ गया और कैसे गया कैसे आया। तो ये बड़ा रहस्यमयी triangle है। इसके बारे में आइए एक एक करके समझते हैं। सबसे पहली घटना हुई 1948 में। 1948 में क्रिस्टोफर कोलंबस ने ये अपनी बुक में भी चर्चा की कि यह एक रहस्यमयी और उनका जहाज किस तरीके से हलचल हुई थी उनके जहाज़ों में, उनके जो जहाज़ था वो डिसबैलेंस हुआ था, तो किस तरीके से उस समय क्या था, दिशा का जो एकमात्र वो था, जो यंत्र था वो था कंपास, इसके अलावा कुछ नहीं था। कंपास में जो एक सुई जाती है नॉर्थ के लिए, वही बताती है कि हमारा जो उत्तर डायरेक्शन किधर है। ठीक है, तो उस समय उन्होंने क्या कहा अपनी पुस्तक में कि जब मैं इस क्षेत्र से गुजर रहा था, मेरा जहाज गुजर रहा था, तो इस क्षेत्र के आसपास से तो बहुत वहाँ पर जो मौसम था बहुत ख़राब हो गया। मौसम क्या है, बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया, बादल हो गए, बारिश होने लगी और उस उनका जो जहाज़ था वो डिसबैलेंस हो गया। ठीक है, ये बात कही थी क्रिस्टोफर कोलंबस ने। उसके बाद में एक 1964 में विंसेंट गॉडी ने अपनी मैगजीन में भी यही बात बताई कि ये किस प्रकार से जहाज़ों को निकल लेता है, जो हवाई जहाज़ हैं उनका पता नहीं लगता है, इसीलिए इसको रहस्यमयी triangle या फिर डेविल triangle बोला जाता है। ठीक है, अब अब जो घटनाएं हुई हैं, जो घटनाएं हुई हैं ये तो अपनी अपनी पुस्तकों में दर्शाया था, लेकिन वास्तविकता में जो घटनाएं हुई हैं लिखित में वो देखिए क्या है।
ये जून ये जून 1942 की बात है, जब अमेरिकी नौसेना का जहाज़ इस क्षेत्र से गुजर रहा होता है और जब वो गुजर के वापस आ रहा होता है तो उसका पता नहीं लगता है कि ये कहाँ गया, ठीक है, कहाँ गया। उसके लिए रेस्क्यू टीम भेजी जाती है, रेस्क्यू टीम का भी पता नहीं लगता है कि रेस्क्यू टीम कहाँ गई। उसके बाद में छः महीने के बाद में फिर से एक 1942 में ही अमेरिकी नौसेना का जहाज़ है, वो वहाँ से फ्लोरिडा से उड़ान भरता है। फ्लोरिडा से उड़ान भर के जब इस क्षेत्र में पहुँच रहा होता है तो अचानक से ऐसी कुछ अप्रिय घटना हो जाती है उसके साथ में कि वो गायब हो जाता है। तो इस तरीके से उसको भी रेस्क्यू टीम भेजी जाती है, उसका भी पता नहीं लगता रेस्क्यू टीम का। अतः होता यह है कि इस जो ट्रायंगल है इसमें कुछ अप्रिय घटना होती है। कहा जाता है कि क्या दैवी शक्ति है, क्या भूत प्रेत का चक्कर है। तो आइए इसको समझते हैं एक एक करके। देखिए, दैवीय शक्ति या फिर भूत प्रेत का चक्कर ऐसा कुछ नहीं है। ये ट्रायंगल है, यहाँ पर कुछ वैज्ञानिक कारण है उस जिससे पर्दा उठ चुका है और जिस जिन कारणों का पता लग चुका है कि आखिर कारण क्या है जिससे कि जहाज है या कोई भी है आदमी तो वहाँ पर समा जाता है, उसका आता पता नहीं लग पाता है। सबसे पहला कारण क्या होता है? सबसे पहला कारण है इस तरीके के इस तरीके के जो समुद्र के अंदर जो बरमूडा का क्षेत्र है वहाँ पर क्या है कि ज्वालामुखी है उसके अंदर। अब ये ज्वालामुखी आपको पता है कि जब ज्वालामुखी का उद्गार होता है उससे लावा निकलता है और बहुत सारी विषैली जहरीली गैस निकलती है जिसमें मीथेन भी उत्सर्जित होती है। और मीथेन का क्या होता है कि जल में ऐसी गैसें मिलकर ये जल का जो है वो डेंसिटी कम कर देती हैं। अब ऐसे में होता क्या है, जो हमारे जहाज़ हैं, जो हमारे जहाज़ हैं वो तो जो समुद्र है, समुद्र के नॉर्मल पानी की डेंसिटी के आधार पर उनका निर्माण किया जाता है, उनको डिज़ाइन किया जाता है जिससे कि वह ऊपर तैर सके। अब जब ऐसे जा रहा है जहाज़, अचानक से उसके पानी की डेंसिटी कम हो जाएगी तो क्या होगा कि तैरना मुश्किल हो जाएगा, आदमी भी नहीं तैर पाएगा, जहाज़ तो बहुत जहाज़ भी डूब जाएगा, यानी कि नीचे नीचे चला जाएगा। अतः होता क्या था यहाँ पर, यही कारण होता था कि यहाँ पर क्या था, डूबने का कारण, ठीक है, कि डेंसिटी कम थी यहाँ इस क्षेत्र की और जहाज जो है वो उस समय चल नहीं पाते थे, ठीक है, तो होता क्या था कि डूब जाते थे। उसके बाद में ये तो रहा पहला कारण डूबने का, ठीक है। अब दूसरा कारण था, दूसरा कारण यहीं पे लिख देता हूँ। दूसरा का, कारण था यहाँ पर छोटी छोटी पहाड़ियाँ थीं, छोटी छोटी पहाड़ियाँ थीं।
ठीक है। अब हवा जो है वो यहाँ पर पहाड़ियों से टकरा के एक बवंडर सा, एक चक्रवात उत्पन्न करती थी। चक्रवात इतना भयानक होता था कि अगर इस क्षेत्र में उस चक्रवात में जो फंस जाते थे हवाई जहाज या जहाज जो भी, तो वहाँ उनका निकलना मुश्किल हो जाता था। अतः होता था क्या कि उनके साथ में अप्रिय घटनाएँ घट जाती थी, या तो वे डूब जाते थे और या फिर उनकी स्पीड इतनी तेज़ हो जाती थी कि वो वहाँ पर फंस जाते थे। उसके बाद में ऐसी जो घटनाएँ हैं वो यहाँ पर तुर्की और इटली के आसपास में बहुत ज़्यादा देखने को मिलती हैं, ठीक है। उसके बाद में और चलते हैं आगे और समझते हैं। तीसरा कारण क्या है, ये देखिए, ये इस तरीके की है, इस तरीके की है, ठीक है। इस तरीके का ये जो तूफान उठता है, साइक्लोन पैदा होता है, तो इस तरीके से कुछ होता है, ठीक। उसके बाद में तीसरा जो कारण है, तीसरा कारण को समझते हैं ध्यान से, एग्जाम में भी पूछा जाता है, ठीक है। मान लीजिए ये समुद्र है, ये समुद्र की सतह है, ठीक है। यहाँ से निकलते हैं कटक, आपने सुना होगा ज्योग्राफी में, अगर मैं पढ़ा रहा हूँ तो मैं ज्योग्राफी में कटक को भी आराम से आपको अच्छे से पढ़ाऊंगा। इसको या तो रिज बोलते हैं, या रिज बोलते हैं, या फिर कटक बोलते हैं, महासागरीय कटक, ठीक है। महासागरीय कटक ऐसी पहाड़ी होती हैं जो समुद्र के अंदर तो होती हैं लेकिन ऊपर तक सतह पर नहीं आ पाती हैं, तो ऐसे पहाड़ियों को कटक बोलते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए ये समुद्र है, ठीक है। अब यहाँ से कोई भी जहाज चला, यहाँ से कोई भी जहाज, ये मान लिया जाए जहाज आ रहा है, ठीक है। अब होगा क्या, जब ये इससे आएगा यहाँ पर तो इसकी चोटी से इसकी पेंदी टकरा जाएगी, होगा क्या, ये पलट जाएगा, ये डूब जाएगा, ठीक है। तो उस समय क्या होता था कि हमारे पास रडार नहीं थे और सोनार नहीं थे जो कि समुद्र में गहराई नापने का काम करते हैं, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तो ये सब चीज़ें नहीं थी। और अब क्या है, अब ऐसा नहीं होता। क्यों? क्योंकि रडार भी आ गए हैं हमारे पास में, सोनार भी है, हम देख सकते हैं, हम बता सकते हैं, हम अनुमान लगा सकते हैं कि हमारा जो जहाज़ जा रहा है वो सही दिशा में जा रहा है और आगे पहाड़ी है या नहीं है, ठीक है। तो ये तीसरा कारण था कटक, ठीक है। तीसरा कारण जहाज़ों के डूबने का था कटक, ठीक। अब आगे जो है वो हवाई जहाज़ों के डूबने का कारण क्या था? हवाई जहाज़ यहाँ पर अप्रिय घटनाएं हो जाती थी, उनके साथ में दुर्घटना हो जाती थी, उनका क्या कारण था? उनका मेन कारण जो था वो था हेक्सागोनल, हेक्सागोनल गोनल क्लाउड्स, ठीक है। हेक्सागोनल क्लाउड्स क्या होते हैं? हेक्सागोनल क्लाउड्स होते हैं इस तरीके से।
ठीक है, इस तरीके से होते हैं, ठीक, यानी कि इनके छह जो कोने होते हैं वो छह होते हैं, ठीक है, इसीलिए इनको बोला जाता है हेक्सागोनल का क्लाउड्स। अब ये सबसे पहले शनि ग्रह पर देखे गए थे, ये सैटर्न ग्रह पर देखे गए थे। ये बहुत ज़्यादा बड़े एरिया में होते हैं, यहाँ तो छोटे-छोटे दिखाई दे रहे हैं ये इस तरीके से, ठीक है, ये होते हैं लगभग 50 किलोमीटर के दायरे में भी होते हैं, ठीक। यहाँ का जो हवाएं हैं, यहाँ जो हवाएं हैं वो इतनी तेज चल रही होती हैं, इतनी तेज चल रही होती हैं कि अगर जहाज इस दिशा दिशा में है और इस दिशा में हवाएं बह रही हैं तो इस जहाज की इतनी स्पीड कर देंगी कि जो नेविगेशन सिस्टम है और भी कुछ और सिस्टम है जिसके द्वारा रडार है, जिसके द्वारा ये हवाई जहाज कंट्रोल होता है, चलता है, तो ये काम करना बंद हो जाता है, ठीक है। और यदि ये विपरीत दिशा में आ गए, यदि ये विपरीत दिशा में आ गए हवा के, यानी कि हवा इधर को बह रही है और उधर से आ रहा है हवाई जहाज, तो अगर ये विपरीत दिशा में दोनों फंस जाते हैं तो यकीन मानिए कि इतनी तेज हवा होती है कि हवाई जहाज को भी तोड़ देती है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर एक पॉइंट और था, ये देखिए 1970 में एक आदमी थे ब्रुई जर्नर, ठीक है, ब्रुई गर्नर, ब्रुई गर्नर, ठीक। तो इनका क्या था कि ये अपना हवाई जहाज ले जा रहे होते हैं, तो उस क्षेत्र में जब इनका हवाई जहाज जाता है तो अचानक से उस हवाई जहाज के साथ में अप्रिय घटनाएँ होती हैं। हालांकि ये जो हमारा इसका कैप्टन होता है वो सूचना सूचना देता है कि अपने जो सूचना केंद्र होता है उसको सूचना देता है कि हमारा जो हवाई जहाज अनियंत्रित हो चुका है और ऐसे ऐसे हमारे साथ में घटनाएं घट रही हैं। रडार और नेविगेशन सिस्टम काम करना बंद कर देता है, उनसे कुछ संपर्क नहीं हो पाता है। होता क्या है कि तीन मिनट लगभग चलने के बाद में, तीन मिनट चलने के बाद में ये अचानक से सही स्थिति में आता है और कैप्टन द्वारा इसको लैंडिंग की जाती है सुरक्षित, ठीक है। अब तीन मिनट में इतनी तेजी से चला होता है कि वह लगभग लगभग 1500 किलोमीटर चल चुका होता है, ठीक है, लगभग लगभग सॉरी यहाँ डेढ़ सौ किलोमीटर, लगभग ये डेढ़ सौ किलोमीटर तक चल चुका होता है, ठीक है, इतनी तेज इसकी स्पीड हो जाती है, ठीक। तो ऐसा ये चीज़ें वहाँ पर अप्रिय घटनाएं रही थी, ठीक है। हम चर्चा कर रहे थे यहाँ कटक और इनके बारे में हमने देख लिया था, ये देखिए, ठीक है। तो ये सैटर्न ग्रह पर देखा गया था हेक्सागोनल क्लाउड्स, और हवाई जहाज के जो दुर्घटना का कारण है वो हेक्सागोनल क्लाउड्स है, ठीक।
अब देखिए ऐसा ही ट्रायंगल एशिया में भी था, एशिया में जापान में, ठीक है, जापान में था जिसको बोला जाता था ड्रैगन ट्रायंगल, ठीक है। यहाँ से 1980 में जब डे, डेविसायर नामक जो जहाज था उसमें लोहा जा रहा था, तो ये जहाज था टाइटैनिक से लगभग डबल था, तो ये जा रहा होता है, अतः होता क्या है कि जो ड्रैगन ट्रायंगल है एशिया में, जो यहाँ पे जापान में, वो वहाँ पे ये गायब हो जाता है, यानी कि पता नहीं लगता है कि कैसे गायब हुआ, ठीक है। इसको रेस्क्यू टीम जाती है तो रेस्क्यू टीम भी वहाँ पे पता नहीं लगता, आज तक पता नहीं लग पाया कि रेस्क्यू टीम कहाँ गई, ठीक है। इसका कारण और जो बरमूडा ट्रायंगल है उसका कारण दोनों समान होते हैं, ठीक है। यानी कि इसके नीचे भी जो ज्वालामुखी है उनका उद्गार होता है, अतः यहाँ पर जो जल का डेंसिटी है वो कम हो जाती है, ठीक है। तो यही कारण था यहाँ पर भी। अब देखिए, अब बरमूडा ट्रायंगल और जो जो है यहाँ एशिया का ट्रायंगल, ठीक है, उसके अलावा भी इंडिया में ट्रायंगल है। इंडिया हमारे यहाँ पे, यहाँ पे है उड़ीसा में ट्रायंगल, ठीक है। इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे उड़ीसा में, ठीक। अब इस इसमें भी ऐसे ही लगभग 100 से 150 अमेरिकी जहाज हैं वो यहाँ पर गायब हो चुके थे। और उस समय द्वितीय विश्व युद्ध में जो जापान में है, जापान में बमबारी हुई थी, वो यहीं से यहाँ पर इनका था एयरपोर्ट, यहीं से टेक ऑफ करके और बमबारी करने जाते थे। जापान उस समय यहाँ तक आ गया था, अंडमान निकोबार तक। तो यहाँ पर क्या था कि यहाँ पर भी एक ट्रायंगल था। अब उस ट्रायंगल का क्या था, उस ट्रायंगल का रहस्य जानने के लिए बताया गया था कि यहाँ पर झारखंड है, उड़ीसा के ऊपर झारखंड है, और झारखंड में आपको पता है यूरेनियम के खाने बहुत हैं। अब यूरेनियम दोस्तों रेडियो एक्टिव तत्व होता है, तो ये क्या करता है कि यहाँ का जो चीज़ें हैं, जो कंपास कंपास है, उसकी सुइयों की दिशा एक ही डायरेक्शन में बताने लगता है। होता क्या है कि जो जहाज आते हैं, इधर से आने वाला जहाज और उधर से आने वाला जहाज, दोनों की एक ही डायरेक्शन बताएगा। और वहाँ होता था क्या कि टकरा जाते थे। वहाँ मौसम भी ख़राब नहीं होता था और कुछ ऐसे बादल भी नहीं होते थे, कुछ बवंडर भी नहीं होते थे, लेकिन फिर भी यहाँ पर डूब जाते थे। कारण यही था कि यूरेनियम की वजह से इनकी दिशा जो है वो बदल जाती थी कंपासों की, और एक ही दिशा में जाने लगते थे। आता होता था क्या, सामने साम, आमने सामने से टकरा जाते थे, ठीक है। हालांकि अब इन चीज़ों से पर्दा उठ चुका है और आज का ज़माना जो है वो टेक्नोलॉजी का है और बहुत सारे चीज़ें आ गई हैं इन चीज़ों को बताने के लिए। आज क्या है, आज जो बरमूडा ट्रायंगल है, एशिया का ट्रायंगल है और उड़ीसा का ट्रायंगल, इसके ऊपर से जहाज़ गुजरते भी हैं और इसके अंदर से भी जो इसके समुद्री क्षेत्र है वहाँ से भी जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है, ये केवल बातें रह गई हैं और ये केवल कहानियाँ हैं और कुछ नहीं है। इन पे जो साइंटिफिक रीज़न था वो मैंने बता दिया कि इस रीज़न की वजह से ये था, ठीक है। अब उसके बाद में और आगे चलते हैं।
देखिए इन तीनों में एक खास बात थी, इन तीनों ट्रायंगल में एक खास बात थी। यहाँ पर अटलांटिक वाला, ठीक है, तो अंध महासागर बोलते हैं, और ये भारत वाला और एशिया वाला, ठीक है, तीनों ही लगभग, तीनों ही लगभग एक ही अक्षांश पे थे, तीनों ही एक ही अक्षांश पे थे। कारण तीनों के सेम थे, इसका दूसरा कारण था, इन दोनों का कारण सेम था, ठीक है। अब इसके अलावा भी, इसके अलावा भी दोस्तों कश्मीर में, कश्मीर में बारामूला, बारामूला और बनिहाल दर्रा, ठीक है, बनिहाल दर्रा। यहाँ पर होता क्या है, यहाँ पर आप कभी अगर कश्मीर की यात्रा प्लेन से कर रहे होंगे तो आपको थोड़ा यहाँ पर लगेगा कि डिसबैलेंस होता है, ठीक है। ये किस लिए होता है, यहाँ पर चुंबकीय बल है, यहाँ पर ऐसा माना जाता है कि चुंबकीय बल है, ठीक है, चुंबकीय बल, ठीक। तो ये रहे थे। इसके अलावा भी बोला जाता था कि जो अंध महासागर है इसमें एक सागर है सारगैसो, ठीक है, तो वो वाकई इसमें सागर नहीं है। सागर के नाम पे क्या है कि अभी क्वेश्चन पूछा गया था कुछ साल पहले, तो उसमें पूछा गया था कि ऐसा कौन सा सागर है जिसकी सतह स्थल से नहीं लगती है, कौन सा था? सारगैसो। क्यों था? क्योंकि यहाँ पर एक शैवाल पाया जाता है सारोगैसम, सारोगैसम। ये क्या करता है, ये छोटे मोटे जहाज़ों को क्या करता है, अपनी गिरफ्त में ले लेता है और वहाँ फंसा लेता है, ठीक है। तो ये होता क्यों, ये कभी कभी तो ऐसा होता है कि लेब्राडोर की जो पवनें आती हैं ठंडी, वो जम जाती हैं, यहाँ पर बर्फ जम जमा देती हैं, और होता क्या है कि जहाज़ यहाँ पर फंस जाते हैं, ठीक है। तो जहाज़ फंसने का जो और भी कारण था तो वो यहाँ से सारगैसम वाला था, ठीक है। तो हमने यहाँ सब चीज़ के बारे में पढ़ लिया। तो जो ट्रायंगल था वो ऐसा काल्पनिक या रहस्य या भूत प्रेत का कहानी नहीं थी, और इसका एक साइंटिफिक रीजन था जिससे अब पर्दा उठ चुका है और इसका राज खुल चुका है क्योंकि इस पर साइंटिफिक रीजन थे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें थी, और चलिए इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। नमस्कार।